तो हम बात कर रहे थे शुक्र के बारे में। शुक्र जब आपके लगन चार्ट में विभिन्न भावों में स्थित होते हैं तो आपको क्या-क्या रिजल्ट देते हैं। अब अंतिम भाव की बारी आती है, बारहवें भाव के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। शुक्र जब भी बारहवें भाव में स्थित होते हैं तो वो भौतिक सुखों के प्रति बहुत ज़्यादा लालसा देते हैं, बहुत ज़्यादा इच्छा देते हैं। अब आपकी कुंडली में शुक्र जिन जिन भावों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, यानी जिन भावों का स्वामित्व शुक्र के पास है, उन भावों की चीज़ों को आपको संरक्षित रखने में, बचा के रखने में काफ़ी मुश्किल हो सकती है। उन भावों से संबंधित चीज़ों को रखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। कुछ ना कुछ नुकसान उन भावों का आपके जरूर होगा। इसी प्रकार से शुक्र का बारहवें भाव में आना आपको हमेशा एक ऐसी लालसा, हमेशा एक ऐसी इच्छा देगा भौतिक सुखों के प्रति, विलासिता की चीज़ों के प्रति, जो कभी भी खत्म नहीं होगी। बारहवें घर का शुक्र यह दिखाता है कि आपकी जो लाइफ स्टाइल होगी काफ़ी उच्च स्तर की होगी, काफ़ी लग्जरी लाइफ स्टाइल होगी। आपके पास पैसा हमेशा हमेशा रहेगा, हमेशा पैसा आपके पास आता रहेगा, लेकिन पैसा आपके हाथ में बचेगा नहीं और बहुत बड़ा अमाउंट आप एक साथ खर्च कर देंगे। तो आपको हमेशा बहुत ज़्यादा खर्च करने से बचना चाहिए। आपका सिर्फ और सिर्फ मकसद होता है इस जीवन का आनंद लेना। आप उसके लिए अगर चाहेंगे तो आप कहीं से पैसा उधार लेकर भी खर्च कर लेंगे, लेकिन आपको पैसे का आनंद पूरा लेना है। बारहवें घर में शुक्र है तो जातक के पास अपना खुद का घर, अपनी खुद की गाड़ी और जो कुछ भी उसको लाइफ में आनंद लेने के लिए चाहिए, उसको अच्छी सुंदर वस्तुएं, विलासिता की वस्तुएं और ऐसी वस्तुएं जो उसको ज़्यादा से ज़्यादा सुख दे सकती हों, जो उसकी लाइफ को आसान बना देती हैं, वो उनके घर में ज़रूर होती हैं। ऐसे जातक किसी भी ऐसी वस्तु के लिए कितना भी बड़ा खर्चा करने से कभी घबराएंगे नहीं। बारहवें भाव में शुक्र है तो आपको अपने जीवन साथी से कुछ असंतुष्टि हो सकती है। आपके जीवन साथी की हेल्थ खराब रहेगी, हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। आपका शुक्र बारहवें भाव में ये दिखाता है कि आप में कोई ना कोई वो ऐसी एनर्जी दे सकता है जिसकी मदद से आप किसी का कोई उपचार कर सकते हैं। बारहवें घर में शुक्र है तो आप में जो भी प्रतिभा होगी, शुक्र से रिलेटेड जो आपके गुण होंगे, उनको आप छुपा लेंगे। आप उनको दूसरों के सामने प्रदर्शित करने में काफ़ी कठिनाई महसूस करेंगे। तो आप एक बहुत अच्छे कलाकार हो सकते हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्टिक क्वालिटी रखने वाले व्यक्ति हो सकते हैं, बहुत अच्छे डांसर हो सकते हैं। आप कोई ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं जो अपने स्टूडियो में काम करें। आप अगर ऐसा कोई भी काम करते तो आपके लिए बहुत हद तक ये पॉसिबल है कि आपको पॉपुलैरिटी ज़रूर मिलेगी। आप अपना खुद का एक निजी कक्ष जरूर रखेंगे जब भी शुक्र बारहवें घर में होंगे, और आपका जो कक्ष होगा जिसमें आप सोएंगे, रात्रि का विश्राम करेंगे, आप रात्रि की नींद जिस भी कमरे में लेंगे उस कमरे को आप बहुत ही ज़्यादा सजा कर रखेंगे। उसमें बहुत सारे परफ्यूम की वैरायटीज़ मिल जाएंगी, उसमें बहुत अच्छी बेडशीट आपको मिल जाएगी और उसमें जितनी भी चीज़ें मिलेंगी वो बहुत ही कीमती चीज़ें होंगी, कीमती सामान होगा।
अगर शुक्र बारहवें घर में है तो आपके घर में बहुत ज़्यादा जो हीरे हैं या सोने चांदी के जो जेवरात हैं वो बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, यानी कीमती वस्तुएं और बहुत महंगी महंगी वस्तुएं, लग्जरी वस्तुओं की संख्या बहुत ज़्यादा हो सकती है। आपके घर में किसी भी प्रकार से सुखों की कोई कमी नहीं होगी। आप बहुत हद तक पूरी तरह से ये कोशिश करेंगे कि आपके जीवन में किसी वस्तु की कमी ना हो शुक्र के बारहवें भाव में होते हुए। ये शुक्र की स्थिति कई कई बार आपको अनियंत्रित खर्चों को दिखाती है। आपके जीवन में हालांकि स्ट्रगल कभी रहता नहीं इतना। अगर शुक्र यहाँ बहुत खराब स्थिति में होगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है, लेकिन बारहवां शुक्र है तो जातक बहुत ज़्यादा अगर संयमित रहकर ही जीवन यापन करे तो एक अच्छी बात है। अदरवाइज अगर आप बहुत ज़्यादा अति भोग करते हैं किसी भी चीज़ का तो ऐसे में आपको परेशानी आ सकती है। बारहवें भाव में शुक्र है तो आपके स्त्रियों के साथ रिलेशन बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। प्रेम संबंधों के बाद वो आपके जो प्रेम संबंध हैं वो फिजिकल रिलेशनशिप में कन्वर्ट होते हुए देर नहीं लगती। और मोस्टली कई बार ऐसा भी होगा कि आपके किसी के साथ प्रेम संबंध पहले से नहीं है, लेकिन आपका जल्द से जल्द किसी के साथ प्रेम संबंध बने और सीधा आपके उसके साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनने की संभावनाएं बनने लग जाएं और लास्ट में उसके साथ फिजिकल रिलेशनशिप हो भी जाए। तो ऐसी संभावनाएं बहुत सारी आपके जीवन में आएंगी अगर आप एक पुरुष जातक हैं। अगर स्त्री जातकों की कुंडली में ये होगा शुक्र बारहवें घर में, तो ऐसे में उनको सजने संवरने की बहुत ही ज़्यादा इच्छा रहेगी। हालांकि ये इच्छा ये पुरुषों को भी बहुत ज़्यादा देता है, लेकिन स्त्रियां यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवर मेकअप करती हैं, वो बहुत ज़्यादा मेकअप करती हैं हद से ज़्यादा। तो जिनका भी बारहवें घर में शुक्र होगा अगर स्त्री की कुंडली में, तो उनको ओवर मेकअप करने से बचना चाहिए। हालांकि वो बहुत सुंदर होती हैं और उनमें डांस वगैरह करने की, कोई सिंगिंग वगैरह करने की या और कोई ऐसा काम करने की बहुत ही अच्छी उनमें टैलेंट होती है, पर आपको हमेशा अपने आप को संयमित रखते हुए ही उस स्किल का यूज करना चाहिए। अब शुक्र अगर बारहवें घर में है तो हमेशा हमेशा ये फिजिकल रिलेशनशिप नहीं देते हैं, या यूं कहें कि ये मैरिज के बाद भी कई बार एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होते हैं। तो यहाँ पर अगर शुक्र अग्नि तत्व राशियों में होंगे तो उसका इतना प्रभाव नहीं रहेगा। अगर यहाँ पर शुक्र अकेले हैं और नीच की स्थिति में हैं तो आपकी जो लाइफ स्टाइल है वो, वो तो काफ़ी ज़्यादा उच्च होगी, लेकिन आपको कभी भी पैसे का जो सुख है वो नहीं मिलेगा। हालांकि सुख आप भोगेंगे भी, आप बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्च करेंगे, लेकिन जब कई कई बार आपको जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तो पैसा आपके हाथ में नहीं रहेगा, पैसा आपके हाथ में नहीं टिकेगा। इसी प्रकार से ये शुक्र आपको अति भोग की तरफ, काम वासना की तरफ लेकर जाते हैं। ऐसे में आपके बहुत सारे स्त्रियों के साथ फिजिकल रिलेशनशिप हो सकते हैं और आप इसको एक आनंद की तरह लेंगे, जो आपको नहीं करना चाहिए। आपको हमेशा सोच समझकर ही आगे बढ़ना चाहिए इस प्रकार के कार्यों में।
शुक्र अगर शनि के साथ हो तो बदनामी भी करा सकते हैं। शुक्र अगर शनि के साथ हो तो आपको असंतुष्टि बहुत ज़्यादा देंगे और आपके जो रिलेशंस बनते हैं किसी के साथ तो उनमें पाबंदियां भी जरूर रहेंगी। हो सकता है कुछ शर्तों के आधार पर आप वो रिलेशन बनाते हो। अब बारहवें भाव में शुक्र होगा तो आप जिनके साथ भी फिजिकल रिलेशनशिप में आएंगे उनके ऊपर आप बहुत ज़्यादा खर्चा करेंगे। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत रहेगी। ऐसे जातक अपने घर या अपने परिवार के लिए भी बहुत ज़्यादा खर्चा करते हैं और वो पैसे का कोई भी इतना विचार नहीं करते। जब भी उनको खर्चा करना होता है, कोई भी चीज़ उनको चाहिए होती है, वो उसके ऊपर दिल खोलकर खर्चा करते हैं। तो आपके पास हमेशा सुख सुविधाएं तो रहेंगी, आप उनका यूज़ भी काफ़ी अच्छे से कर पाएंगे, आप उनका उपभोग भी काफ़ी अच्छे से कर पाएंगे, लेकिन आपके पास जो पैसा जो कलेक्शन के रूप में पड़ा रहेगा वो उसकी समस्या आ सकती है। अब यहाँ पर ऐसे जातकों का जन्म ही कुछ इसलिए होता है कि उनको एक लग्जरी लाइफस्टाइल जीना, उनकी जो शुरुआत से लाइफस्टाइल होगी वो कुछ ऐसी ही होगी। और हो सकता है आपकी जो फैमिली है काफ़ी रिच हो सकती है पहले से, लेकिन ऐसे जातकों के मन में फिर भी असंतुष्टि वाली जो भावनाएं वो हमेशा हमेशा के लिए बनी रहती हैं। अगर शुक्र अच्छी स्थिति में नहीं है तो बहुत ही ज़्यादा असंतुष्टि देता है। ये शुक्र की जो स्थिति है मैरिज के बाद एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को जन्म देती है और कई कई बार इसकी वजह से आपके जीवन साथी की मृत्यु होना या आपके जीवन साथी की हेल्थ बहुत ज़्यादा खराब हो जाना, आपके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स बहुत सारे होना, इस तरफ भी आपको लेकर जाती है। अब अगर शुक्र बारहवें घर में स्थित है तो हो सकता है अगर आपकी कुंडली में फॉरेन सेटलमेंट का योग हो तो आपको ऐसी स्थिति आपके सारे जो सुख आपको विदेश में मिलेंगे। अगर आपका शुक्र बारहवें घर में स्थित है तो आपका जो पार्टनर होगा यानी आपकी जो मैरिज होगी उसके बाद आपका विदेश यात्रा हो सकती है, आपका विदेश टूर हो सकता है। अगर शुक्र नीच का होकर बारहवें घर में स्थित है तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको दे सकता है। अब यहाँ जो शुक्र स्थित है उसकी वजह से आपका जो पार्टनर होगा उसका कनेक्शन फॉरेन से हो सकता है, उसका कनेक्शन हो सकता है कि आपकी ही कंट्री से हो लेकिन वो फॉरेन में रहता हो। बहुत हद तक ये भी संभावना बनाते हैं शुक्र यहाँ पर कि आप अपनी मैरिज के बाद अपने पार्टनर पर बहुत ज़्यादा खर्चा करेंगे, आपका पार्टनर बहुत ज़्यादा खर्चीला हो सकता है, वो भौतिक सुखों का आदी हो सकता है, उसको कुछ ऐसी दिक्कतें जो शुक्र से रिलेटेड हों वैसी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं रह सकती हैं। आपका जीवन साथी काफ़ी सुंदर होगा लेकिन वो शरीर से काफ़ी कमज़ोर हो सकता है। आप अपने जीवन साथी के लिए इतने ज़्यादा खर्चे करेंगे, आपका जीवन साथी इतना ज़्यादा खर्चीला होगा कि आपके पास वो एक रुपया भी नहीं बचने देगा।
ऐसी स्थिति में जब शुक्र बारहवें घर में आते हैं तो आपके विदेश में सेटलमेंट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अब अगर आपका लग्नेश होकर शुक्र बारहवें घर में स्थित है तो तुला लगन के लिए तो वो नीच का हो जाएगा, तो वो ऐसी स्थिति में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत क्रिएट कर सकता है। लेकिन अगर आपका वो अगर वृषभ लगन है, वृषभ लगन है तो आपका फिर वो मेष राशि में स्थित होगा, जहां पर वो आपको फिजिकल रिलेशनशिप के लिए कुछ भी करने को तैयार करेगा। तो ऐसा जो शुक्र होगा, अगर देखिए शुक्र अगर Ketu के नक्षत्रों में बैठा होगा तो भयंकर असंतुष्टि रिलेशनशिप को लेकर देगा। अब यहाँ पर जो अलग-अलग ग्रह अगर यहाँ युति कर रहे हैं शुक्र के साथ तो उनका प्रभाव भी पड़ेगा। अगर गुरु यहाँ शुक्र के साथ युति कर रहे होते हैं तो आप में हीलिंग पावर या आपको जो पैरानॉर्मल एक्सपीरियंस होते हैं जीवन में, कुछ ऐसे अनुभव आते हैं आपके जीवन में, या आप में जो क्वालिटीज होती हैं वो बहुत ज़्यादा हो सकती हैं, आप हीलिंग पावर रख सकते हैं। पर यहाँ गुरु के आ जाने से शुक्र वाली जो क्वालिटी है, शुक्र के जो गुण हैं, उनमें कमी आ जाएगी। ऐसे में भयंकर असंतुष्टि आपको अपने पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में होगी और फिर आप आध्यात्मिक जीवन की तरफ भी मुड़ सकते हैं अगर गुरु का प्रभाव ज़्यादा हुआ। अगर यहाँ बुध की स्थिति बन जाती है तो ऐसे में आप विदेश के साथ जुड़कर कोई भी व्यापार कर सकते हैं। अगर शुक्र Rahu के साथ बारहवें घर में बैठे होते हैं तो ऐसे में आपका फॉरेन सेटलमेंट हो सकता है और आपको फॉरेन में ही सारी सुख सुविधाएं मिलेंगी। इसके अलावा आपके जो रिलेशनशिप बनेंगे वो विदेशी लोगों के साथ भी हो सकते हैं। अगर यहाँ पर Rahu शुक्र के साथ बैठे हैं तो आप में आर्टिस्टिक टैलेंट भी बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि Rahu अगर शुक्र के साथ होते हैं तो वो शुक्र के गुणों को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इसी प्रकार से अगर शुक्र किसी और ग्रह के साथ होगा तो इसका प्रभाव अलग-अलग हो सकता है। अगर चंद्रमा के साथ शुक्र होंगे तो फिर आप अपने सपनों की दुनिया में जिएंगे और आप जो फिजिकल रिलेशनशिप है उनके बहुत सारे अपने खुद के आप सपने देखेंगे, बहुत सारा आप सी कल्पनाएं करेंगे जो वास्तविक जगत में सही नहीं होंगी, पर आप अपने कल्पनात्मक जगत में खोए हुए रहेंगे। तो चंद्रमा के आने की वजह से आपके मन की सीधी-सीधी भावनाएं जो होती हैं वो बारहवें भाव से जुड़ जाती हैं। ऐसे में बारहवें भाव को लेकर आपके मन में बहुत सारे विचार उठेंगे और ये चंद्रमा की जब यहाँ स्थिति शुक्र के साथ बन जाती है तो यहाँ चंद्रमा भी खुद जिम्मेदार हो सकते हैं आपके अलग-अलग किसी दूसरों के साथ रिलेशनशिप के लिए। अब यहाँ बारहवें घर में शुक्र जितना ज़्यादा कमज़ोर होगा, जितना ज़्यादा पीड़ित होगा, उतनी ही ज़्यादा आपको अपने पार्टनर से असंतुष्टि देगा, उतना ही ये आपके पार्टनर की हेल्थ को ख़राब करेगा। अगर शुक्र बहुत ही अच्छी स्थिति में है तो आपकी जो लाइफ स्टाइल होगी वो बहुत ही अच्छी होगी और आपको इसी तरह से विदेशों से बहुत ज़्यादा इनकम हो।